जापान का मून मिशन स्नाइपर आज चांद की सतह पर लैंड करने वाला है। जापान की स्पेस एजेंसी जाक्सा के अनुसार स्नाइपर रात को 9 बजे लैंड करेगा। भारत के मून मिशन चंद्रयान तीन के बाद दुनिया की जापान के मून मिशन पर नजरें टिकी हुई है। लैंडिंग की प्रोसेस 20 मिनट पहले शुरू होगी। बता दें कि मिशन स्नाइपर 25 दिसंबर को चांद की ऑर्बिट में पहुंचा था, तब से ये चांद की सतह की तरफ बढ़ रहा है। जापान का स्नाइपर पहले हुई मून मिशन में लैंडिंग के लिहाज से सबसे एडवांस टेक्नोलॉजी से लैस है। जिस जगह पर इसे लैंड कराना है ये बिल्कुल उसी स्पॉट पर उतरेगा। रडार से लैस स्लिम लैंडर चंद्रमा के इक्वेटर पर लैंड करेगा। जापान 1966 के बाद चांद पर लैंड करने वाला पांचवा देश होगा। रिपोर्ट के अनुसार जापान के मून मिशन स्नाइपर का टारगेट चांद के शोली क्रेटर यानी कि गड्ढे की जांच करना है। ये चांद के सी ऑफ नेक्टर हिस्से में है। वैज्ञानिकों का मानना है कि यहाँ चांद का वोल्केनो फटा था और इसी हिस्से में स्नाइपर ये जांच करेगा कि चांद बना कैसे। यहाँ मिनरल्स की जांच कर चांद के ढांचे और उसके अंदरूनी हिस्से के बारे में जानकारी हासिल करेगा।